आज का टॉपिक आपका एवरेज स्पीड, जो कि हमने पहले भी आपको बताया था, एक चैप्टर एवरेज का था, उसके अंदर भी आया था ये टॉपिक। तो आज ही है आपका स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस वाले चैप्टर के अंदर। तो एक एक क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कि 500 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो ट्रेवल किया जाता है चार घंटे के अंदर, और 400 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो किया जाता है पाँच घंटे के अंदर। तो इस जो गाड़ी है या कार है इसकी एवरेज स्पीड क्या होगी? एवरेज स्पीड का वही सिंपल फॉर्मूला होता है total distance upon total time. तो हम यहाँ से लेंगे टोटल डिस्टेंस। टोटल डिस्टेंस आपका हो जाएगा 900 किलोमीटर और टोटल टाइम आपका हो जाएगा 9 घंटे। तो आपका आंसर आ जाएगा 100 किलोमीटर प्रति घंटा। ये आपकी एवरेज स्पीड आ जाएगी। इसके अंदर आपके जो डिस्टेंस थे वो दो थे। नेक्स्ट वाला है जो आपका, उसके अंदर जो कंडीशनल है, यहाँ पे उसने पहले से हावर्स दिए थे। अब की बार वो कहता है कि 400 किलोमीटर जाता है और उसकी स्पीड होती है 50 किलोमीटर पर हावर। अगले में 300 किलोमीटर जाता है और उसकी स्पीड होती है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। तो रूल के हिसाब से आपको जो फॉर्मूला चाहिए वो वही है, total distance upon total time. तो टोटल डिस्टेंस तो आपके पास है बट टोटल टाइम नहीं है, तो पहले टाइम निकालेंगे और टाइम का फॉर्मूला था आपका डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। तो जब इससे इसको आप डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा एट आवर। कि जो 400 किलोमीटर की दूरी है उसको 50 की चाल से चलता है वो तो 8 घंटे में उसको ट्रेवल कर लेगा पूरा। नेक्स्ट है आपका कि 300 किलोमीटर जाता है 60 की चाल से, तो इसमें उसको टोटल टाइम लगेगा 5 घंटे का। अब ये क्वेश्चन और पहला क्वेश्चन आपका बिल्कुल सेम है कि 400 किलोमीटर जाता है 8 घंटे में और 300 किलोमीटर जाता है 5 घंटे में, तो उसकी एवरेज स्पीड क्या होगी? तो टोटल डिस्टेंस आपका हो जाएगा 700 किलोमीटर और जो आपका टोटल टाइम है वो हो, हो जाएगा 13 घंटे। तो आंसर आ जाएगा सात सौ बटे तेरह किलोमीटर पर आवर। तो ये आपका था सेकंड क्वेश्चन। अब नेक्स्ट है कि जिसके अंदर आपको डिस्टेंस गिवन नहीं है, केवल आपको स्पीड गिवन है और ना ही टाइम मेंशन है। तो इस वाले के लिए हम क्या करते हैं, बट यहाँ एक कंडीशन होती है कि जो दो डिस्टेंस है वो इक्वल है। ये जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया और आगे का जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो दोनों बराबर हैं। तो इसका प्रश्न है आपका कि एक मोटरसाइकिल चालक एक दूरी को 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है और उतनी ही दूरी को मीन सेम डिस्टेंस उसको करता है वो 40 किलोमीटर पर हावर के डिस्टेंस से, तो हम उसके लिए एवरेज स्पीड कैसे निकालेंगे, तो उसकी औसत चाल कैसे निकालेंगे। इसकी औसत चाल निकालने के लिए आप इसके अंदर सिंपल फॉर्मूले का यूज कर सकते हो या फिर क्वेश्चंस को पहले सिंपल सोल्व करके उसके बाद निकाल सकते हो। तो कंडीशनली हम इसको दोनों तरीके से करेंगे। तो पहले हम इसके अंदर एज्यूम कर लेते हैं कि दोनों की जो डिस्टेंस है वो इक्वल है, तो वो कितनी होगी। मान लीजिए वो डिस्टेंस आपका है 120 किलोमीटर, तो ये डिस्टेंस भी आपका 120 किलोमीटर है। अभी आपको निकालनी है एवरेज स्पीड, तो स्पीड के लिए आपको चाहिए total distance upon total time. तो इसमें टाइम मेंशन नहीं है तो हम यहाँ से टाइम निकालेंगे। 120 किलोमीटर की दूरी जाता है 60 की चाल से, तो टाइम आएगा आपका 2 घंटे। फिर जाता है वो 120 किलोमीटर की दूरी को 40 की चाल से, तो आपका टाइम आएगा 3 घंटे। और अब लगाते हैं फॉर्मूला, तो टोटल डिस्टेंस आपका कितना हो जाएगा, 120 पहले और 120 बाद में, तो 240 किलोमीटर जाता है 5 घंटे के अंदर, तो आंसर आपका आ जाएगा 48 किलोमीटर पर आवर। आपका एक तरीका ये है कि जब आप डिस्टेंस को एज्यूम कर लेते हैं। सेकंड कंडीशन है कि अगर हम डिस्टेंस को मान लें x, तो फिर इसे कैसे सोल्व करोगे? सेम वही रूल लगाना है आपने। पहले आपको निकालना है इसके लिए टाइम, तो पहला टाइम होगा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। सेकंड के लिए आपका टाइम हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। अभी आपका जो फॉर्मूला था वो था टोटल डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस है आपका x plus x divide by total time. Total time है आपका x बटे साठ और x बटे चालीस। जब हम इसको सोल्व करते हैं तो ये आएगा आपका टू एक्स। एलसीएम लेंगे तो सिक्सटी मल्टीप्लाई फोर्टी ले सकते हो यहाँ पे, तो ये हो जाएगा फोर्टी एक्स प्लस में सिक्सटी एक्स। जब आप इसे कन्वर्ट करेंगे तो ये आएगा आपका two x divide by forty plus में सिक्सटी, यहाँ से x को ले लो कॉमन और सिक्सटी मल्टीप्लाई फोर्टी, तो x से x कट जाएगा और यहाँ से आपका आएगा फिर two multiply sixty multiply forty divide by hundred.
तो ये आपका आ जाएगा 48 किलोमीटर पर आवर, जो कि आपका पहले भी आया था 48 किलोमीटर प्रति घंटा। ये आपकी सेकंड टाइप है कि जब हम इसे एज्यूम करके जैसे स्कूल्स के अंदर किया जाता है तो हम इसको ऐसे सोल्व करते हैं। अब बात आती है कि इसका अगर हम शॉर्टकट लगाए तो क्या होगा, तो उसका शॉर्टकट फॉर्मूला होता है two multiply S one multiply S two multiply S three, sorry दो के लिए है आपका, तो एस टू तक रहेगा, divide by S one plus में एस टू। और अगर इसी क्वेश्चन को हम पहले वाले तरीके से देखें तो आपका यही फॉर्मूला ये है, two multiply S one multiply S two बटे एस वन प्लस में एस टू। तो जैसे ही आप इसको यहाँ पे सिंप्लीफाई के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका सेम आंसर आ जाएगा 48 किलोमीटर पर आवर। तो आपको इसको तीन तरीके से हमने बताया आपको। तो सबसे जो इजी है, जो ना भूलने लायक है, वो है आपका इस वाले फॉर्म से। अगर इसको प्रूव करके देखना है कि ऐसा होता है तो ये आपका ये है, और अगर शॉर्टकट तरीके से आपको चलना है तो ये है। बशर्ते इसके अंदर आपको ध्यान रखना होगा कि जो distance दिया जाएगा वो जब इक्वल कहे तो ही ये फॉर्मूला लगेगा, वरना ये आपका नहीं लग पाएगा। ये था आपका दो distance के लिए। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें मान लेते हैं यदि यही तीन distance दिए जाएं आपको अलग-अलग, तो एक distance ये है आपका, सेकंड ये होगा और थर्ड ये है। जबकि ये जो distance है तीनों, अब की बार उसने कहा है कि पहले की तरह के सारे इक्वल हैं। तो सबसे आसान तरीका यही है कि हम इसके अंदर जो distance है उसको एज्यूम कर लें ताकि आपकी जो कैलकुलेशन है वो एग्जैक्ट आती रहे। तो हम इसके लिए एलसीएम ले लेते हैं आपका 60, तो 60 किलोमीटर का distance आपका ये होगा, 60 किलोमीटर का distance आपका ये होगा और 60 का ही आपका ये होगा। तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूले के हिसाब से अगर चलें आप तो हमें करना होगा पहले टोटल distance. तो टोटल distance हो जाएगा 180 kilometre divide by total time. Total time नहीं है तो पहले टाइम निकालेंगे। तो 60 किलोमीटर जाता है 20 की चाल से, तो आंसर आएगा 3 घंटे। फिर जाता है 60 किलोमीटर 30 की चाल से, तो यहाँ से आपका आ जाएगा 2 घंटे। फिर जाता है 60 किलोमीटर 15 की चाल से, तो फिर आएगा आपका 4 घंटे।
अब नीचे करेंगे टोटल टाइम का डिस्टेंस, तीन और दो पाँच और चार नौ, और यहाँ से इसको काटेंगे तो ये आपका आएगा बीस। तो आपकी एवरेज आ जाएगी बीस किलोमीटर प्रति घंटा। ये था आपका, यदि आप डिस्टेंस एज्यूम करते हैं। यदि इसको भी शॉर्टकट फॉर्मूले से करना चाहें तो इसका फॉर्मूला लगेगा आपका three multiply S one multiply S two multiply S three divide by S one S two S two S three और plus S one S three. इस वाले फॉर्मूले से यदि आप इसको सोल्व करते हैं तो फिर आपका शॉर्टकट तरीके से भी आपका बीस आ जाएगा। लेकिन कंडीशनली अगर देखा जाए तो ये जो तरीका हमने आपको बताया अभी कि डिस्टेंस को एज्यूम करो, तो ये सबसे शॉर्ट ट्रिक है। नेक्स्ट है आपका, अगली बार उसने ये कहा है कि हमें डिस्टेंस निकालना है अब की बार, इससे पहले हमने डिस्टेंस एज्यूम किया था, तो वो कहता है कि इसका डिस्टेंस कितना होगा यदि कोई गाड़ी यहाँ से जाती है चालीस की चाल से और वापस आती है साठ की चाल से। तो डिस्टेंस जब भी आपको निकालना होता है तो उसका फॉर्मूला होता है आपका स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। तो उसने टाइम तो मेंशन किया है कि ऐसा वो दस घंटे में करता है, लेकिन जो स्पीड है वो आपकी दो है और हमें आपको चाहिए सिंगल स्पीड। तो इसके अंदर हम पहले निकालेंगे वही एवरेज स्पीड। तो साठ और चालीस की पहले भी निकाली थी हमने, आपकी स्पीड आई थी अड़तालीस किलोमीटर पर आवर। अभी इसमें रखेंगे तो अड़तालीस मल्टीप्लाई दस, ये हो जाएगा चार सौ अस्सी किलोमीटर। इसके बाद बात करते हैं, इसमें एक पॉइंट है, अभी इसको करके उसके बाद बताता हूँ उसके अंदर कि इन दोनों में कंपैरिजन करोगे तो आंसर में एक डिफरेंस है बस, तो वो गलती आपको नहीं करनी है। ये वाला क्वेश्चन था आपका कि एक दूरी को तय करना और वहां से वापस आना। अगला प्रश्न है कुल दूरी का आधा, चालीस से चलना और आधी दूरी बाकी साठ से चलना। अब की बार भी जो टाइम है आपका टोटल दिया गया है दस घंटे का, तो इसकी भी जब हम एवरेज स्पीड निकालेंगे वही अड़तालीस आएगी, मल्टीप्लाई टेन करोगे तो इसका आंसर भी चार सौ अस्सी किलोमीटर होगा। लेकिन इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इसका जो आंसर है चार सौ अस्सी किलोमीटर ये सही होगा क्योंकि वो यहाँ से यहाँ तक की दूरी बताता है चार सौ अस्सी किलोमीटर। लेकिन जो पहला वाला क्वेश्चन था उसने कहा था कि पहले यहाँ से वहां जाएगा और फिर वहां से यहाँ आएगा, इसका मतलब वो यहाँ से वहां जाएगा और फिर वापस आएगा। तो आने का मतलब है कि इसके अंदर जो डिस्टेंस है वो आपका डबल है, तो इस वाले क्वेश्चन में इसका जो आंसर होगा वो इसका हाफ होगा।
तो 240 किलोमीटर इसका आंसर होगा। इन दोनों क्वेश्चंस के अंदर बस यही गलती होती है कि हम जो टोटल डिस्टेंस है वो ये मान लेते हैं, जबकि वह जाए और फिर वापस आए, तो इसका मतलब जो डिस्टेंस हमने निकालना है वो जाने का और आने का निकाला है, जबकि डिस्टेंस आपका एक ही होगा तो वो होगा 240। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर उसने कहा है कि इसका हाफ डिस्टेंस और फिर हाफ, तो यहाँ से यहाँ तक ये होता है 480, जबकि इसके अंदर है यहाँ से जाना और फिर वापस आना, ये होता है 480। तो इसका अगर हाफ करोगे तो, तो आपका आएगा एग्जैक्ट डिस्टेंस क्या होगा ए और बी के बीच का। तो ये क्वेश्चन थे आपके एवरेज स्पीड के।